यह गैसे निए तुम्हें बच्चा ठोंग गया यार उह वह इत्र हो गया बाई तुम्हें बड़े-बड़े वह वाई शाहिन शाहएफ्रीदी के तो भाई-परी बोलिंग बिलो एंवर जारी और यह नहीं नफे ने खान्युत करें बच्चे की मजा या ड़त उग मार रहा है संतान में मीटर का च्छका मार रहा है हरिस्राफ टेपिया को असलाम वैलकूम वैलकूं टो में चैनल जैस्क्रीकर दोस्तों हाइलाइट्स आपने देख ली हैं चैन्स सेकंड्स के बाद फुल वीडियो के जाने भी चलेंगे पीएसल में लहूर कलंदर्स विसिस क बारे में क्या चैना है मगर उससे बिल अगर आप हैं क्रिक्ट के फैन तो क्रिक्ट की घर इन का बैले करें कि लिए इस चैनल को सबस्क्राइब कर ले और एक यं? का पढ़े हर ले लैटेस विडिशो के बढ़े डेट आपको सबसे पहले मिलने सके यह पानी से मतलब कि हदे पार हो गई यार बच्चा के ठोक गया प्रीती जिंटा के शकल वाला डिंपल पड़ रहे गड़े पड़े गालों में तुम्हारे गड़े हातों में फील्डिंग हो नीरी बोलिंग करा नी सकते एक बाह बताओ जब एंडे में भी थोड़ा सा बहुत था कि पाकिस्तान की बाई उसने रख के छका मारा लॉंगाउन के उपड़ से शौट बॉल कराई जर्ष्ट फर लैंथ रख के छका मारा और बाबार रादं से बैटर नहीं लग रहे मैं कितनी बार बोलता हूं पाकिस्तानी मेरे से बहस करते हैं कि प्लेयर वह जो मैच फिनिश क करके दे यह 21 साल का लड़का शकल इसकी प्रिती जिंटा जैसी और काम इसके जावेद मेदाद वाले मतलब मैच फिनिश करके आया है कहीं पे बीच में रुका नहीं विकेट भी गिरती रही मुझे लगा चलो इसके पास तो बैटिंग नहीं है राइली रूसो आउट हो गया उपर से तुमारा थे तोम्हारा कौन आयता खाई जो합니다 बाद में पहले तो भाठी प्लस कि टिलगा के एक और में दो जखके मार दी है शाहिसाँ अफुरी कि ओ तो काई भाई, एकेस साल के बच्चे ने कम से कम बावा रादम को थोड़ी शरम होनी चाहिए, उसको भी देखना चाहिए कि मैच फिनिश कैसे करते हैं, और कहीं पर भी बुखला है नहीं वह प्रेशर नहीं लगा उसके शकल के उपर, सबसे बड़िया बाद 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 को पुरी दुनिया मारती है, और में को बड़ अच्छा लगा ये वाला इसकी शॉट जरूर दिखाना जो शाहिए अफरीदी ने उसके सर पे ऐसे किया है न, यू यू करके करा है, हाला कि दल में दिल में तो घुरो का बच्चे ने ठोक दिया लेकिन उसकी शाबाशी दिया अच्छा है, अच्छा लगा मुझे ये बात, सबसे बड़ी मैच की शॉट ही वो थी जो इसने शाहिए अफरीदी के ओवर में पहली बॉल पे छक्का मार दिया, फर्स बॉल थी मेरे ख्याल से, जैसे ही वो आया, बाद में, लास में, टेथ होवर में, वो आया, आई थिंक 30-31 चाहिए थे, चार ओवर में, चार ओवर में 30-31 चाहिए थे, अगर वहाँ पे शाहिन इसका आउट कर लेता, मैच पलड सकता था, बट इसने बोला ऐसा कुछ नी हो रहा आज हम मैच जीत रहे है, ख्वाजा नफे को आप देखिए भाई, दोसों की स्ट्राइक रेट से बारा है, कौन है यह इस शकल से प्रिती जिंटा दिंपल वादा लड़का हसे जा रहा है, हसे जा रहा है, देख अभी भी दोनों गालों में, दोनों गालों में देखिए दिंपल बॉइ, यह दिंपल इसने बोला भाई, तूने करके दिखाया, और ख्वाजा नफे नाम य आपको कैसा लगता है और तम मैंने बोला था कि ये बंदा सीरियस टाइलेंट है और देखिएगा ये कमाल का प्रदर्शन करेगा मैं पिछले डेड़ साल से खौजा नफे को मैं देख रहा हूँ बीपील खेलने गया हुआ था ये बंद मैं वहाँ पे कुछ खास कमाल नहीं क करके रख दिया 27 बॉल में अपना पचासा लगाया कोई डर नहीं है इस बंदे में नो लुक शॉट मार रहा है संतान में मीटर का छक्का मार रहा है हरिसराफ टेपिया को नानी याद दिला रहा है भाई सारे के सारे गेंदबाजियों को किसी से ये खिलाडी नहीं डरता न कुछ करता अकेले दंपे आज को इटाग लेडेटर्स को जीत दिला दी और इसके अलाबा लाहूर कलेंदर्स को लगातार दूसरी बार जो है टूर्डामेंड में हार का सामना करना पड़ा है शुरुआत ही इनकी लगातार दो हार से हुई है और सिर्फ और सिर्फ एक खाजान फे अकेला ये नाम याद रखिएगा